जब आपके घर में ही संगीत है तो, और अगर वो आपको स्टाइल पसंद आ रही है और आपका इंटरेस्ट है, तो जो बच्चा है वो अमूमन वो तो सीखेगा ही, वो तो ही will pick up जो उसके नुएंसेस हैं, इंटरेस्ट दिखाएगा वो। तो उसको अपने गुरु को ढूँढने के लिए कोई परिश्रम नहीं करना है। जो मुझे लगता है कि एक बहुत अम, अहम बात कलाओं में है वो है गुरु को मिलना और अच्छे गुरु के संसर्ग में आना, है ना। तो ये ज़रूरी नहीं है कि आप सीख रहे हैं, पर आप अच्छे गुरु से सीख रहे हैं। और जब मैं अच्छे कहती हूँ का मेरा मतलब है कि it is something which your heart and soul wants और आप कनेक्ट कर पाते हैं, ये मेरा मतलब है। तो आम, आम, जो आपका ये सवाल था कि उसमें क्या फ़र्क है, मेन चीज़ तो आपके गुरु की खोज वहाँ पे नहीं करनी पड़ती है, and then you are already on it, you know, उस ट्रैक पे आप ऑलरेडी हैं। और अगर ऐसा भी होता है कि कभी-कभी आपके अम, गुरु जो आपके जो घर में जो विद्याएँ हैं या जो अ, कलाकार हैं, आप उनसे नहीं कनेक्ट कर पाते हैं, पर ये भी क्लैरिटी हो जाती है कि हम नहीं कर पा रहे हैं और हमें यहाँ जाना है। ये भी क्लैरिटी होना ज़रूरी है ना। देखिए, कहीं पर भी पहुँचने के लिए जब तक आपकी क्लैरिटी नहीं होगी आप ढूंढेंगे कैसे? तो मुझे लगता है कि बहुत शुरुआत से पता चल जाता है कि भाई वो अगर पेंटर है और मुझे उस रास्ते जाना है या नहीं जाना है, अगर ये डा, डांस डांसिंग में हूँ मैं तो मैं उड़ीसी करना है या नहीं करना है, या मुझे भरतनाट्यम में जाना है या मुझे करना ही नहीं है, या मुझे कंटेम्प्रेरी करना है, है ना। मैं अगर हिंदुस्तानी कर रही हूँ तो फिर ग्वालियर मुझे पसंद आ रहा है, या म, म, मेरा किराने में मेरा जन्म हुआ है, पर मुझे ये गायकी it's not suiting my voice, और मे बी मैं जब गाती हूँ तो मुझे नहीं आता मज़ा। You see, because the first thing what I feel about art is ये it has to please you. आप खुश होने चाहिए, आप जो काम कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं आप, जब वो आपको खुशी देगा तभी आप उसका आनंद ले पाएंगे, तभी वो चीज़ आगे तक चलेगी। और ऑडियंस को अच्छा लगना वो तो एक बहुत बड़ी बात है और वो तो बहुत बात की बात है। The first thing is you have to be primarily satisfied with what you are producing.